Hello friends, welcome to Sarkari result Adda. दोस्तों, Uttar Pradesh public service commission द्वारा प्रोग्रामर ग्रेड सेकंड और कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी तथा मैनेजर सिस्टम के पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। इस वीडियो में इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी, तो चलिए शुरू करते हैं। पोस्ट नेम की बात करें तो programmer grade second, computer operator grade B और मैनेजर सिस्टम की वैकेंसी है। इसका एप्लीकेशन फॉर्म तीन नवंबर से भरा जाएगा। फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है उनतीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस है। आपको इससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा और इसमें एप्लीकेशन फीस आपको दो सौ रुपये जमा करनी होगी अगर आप अनरिजर्व या फिर अदर बैकवर्ड क्लास या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में है। उसके अलावा पच्चीस रुपये आपको प्रोसेसिंग फीस जमा करनी होगी और अगर आप S C S T category में है तो आपको अस्सी रुपये एप्लीकेशन फीस और पच्चीस रुपये प्रोसेसिंग फीस जमा करनी होगी। हैंडीकैप्ड है तो आपको केवल पच्चीस रुपये प्रोसेसिंग फीस जमा करनी है और अगर एक्स सर्विसमैन है तो आपको केवल अस्सी रुपये एप्लीकेशन फीस और पच्चीस रुपये प्रोसेसिंग फीस जमा करनी होगी। अब बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो सबसे पहले प्रोग्रामर ग्रेड टू की बात करें तो इनका पे स्केल जो है नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ के बीच में होगा, ग्रेड पे चार हज़ार छह सौ। और अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके लिए कैंडिडेट को बैचलर डिग्री पास होना चाहिए, उसके साथ साथ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में, या फिर बैचलर डिग्री के साथ ए लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एडवांस डिप्लोमा होना चाहिए डीओई द्वारा। इसके अलावा आपके पास सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की नॉलेज होनी चाहिए। सेकेंड पोस्ट जो है आपके कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी की है। इसका बेसिक पे पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ के बीच में है। ग्रेड पे आपका दो हज़ार आठ सौ होगा, मैट्रिक्स लेवल फाइव। इसके लिए आपको बैचलर डिग्री पास होना चाहिए, इसके साथ साथ डिप्लोमा पास होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में, या फिर बैचलर डिग्री के साथ साथ आपके पास ओ सर्टिफिकेट होना चाहिए डीओई द्वारा। इसके अलावा डेटा एंट्री की नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में। टाइपिंग स्पीड आपकी पच्चीस वर्ड तथा चालीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, हिंदी में पच्चीस वर्ड और इंग्लिश में चालीस वर्ड पर मिनट। अब बात करते हैं मैनेजर सिस्टम की। इसका बेसिक पे पंद्रह हज़ार छह सौ से उनतालीस हज़ार सौ के बीच में होगा, ग्रेड पे पाँच हज़ार चार सौ। इसके लिए आपको ग्रेजुएट होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन में। एज लिमिट की बात करें तो आपकी एज जो है इक्कीस से चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। तो जो लोग फॉर्म फिल करना चाहते हैं, मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में पिन कर दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके साथ ही बता दें, Unacademy द्वारा फ्री टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम्स की तैयारी करने वालों के लिए। ये पूरी तरह से फ्री है, आपको केवल एनरोल करना होगा। अगर टेस्ट सीरीज की बात करें तो Abhiyaan Daily Static Quiz चलाई जा रही है, जिसमें पंद्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पंद्रह मिनट में आपको इनके आंसर करने होंगे। लैंग्वेज की बात करें तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये टेस्ट दे सकते हैं। दूसरी test series T twenty daily current affair test series है, इसमें आपसे पंद्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे पंद्रह मिनट में, और ये टेस्ट सीरीज जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप दे सकते हैं। इसके अलावा Unacademy कॉम्बैट ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि प्रत्येक संडे को होता है सुबह ग्यारह बजे। इसमें आपसे पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे साठ मिनट में, आपको उनके आंसर देने होंगे। ये भी आप हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दे सकते हैं। तो अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री में टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए आपको नीचे दिए गए एनरोल बटन पर क्लिक करना होगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उसके बाद आपको वहां पर रेफरल कोड SRADDA डालना होगा, SRADDA, और उसके बाद आप फ्री में एनरोल हो जाएंगे। और इससे रिलेटेड कोई जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।